हेलो एवरोवान नमस्ते माइनेम इस ईशा और वेलकम और वेलकम बैक तो माइ चैनल और वेलकम बैक तो अनादर ट्रेवल वीडियो आज के वीडियो में मैं आप लोगों को मेरे साथ एक फोर्ट एक्स्टोर करने के लिए लेकर जाने वाली हूँ सो हम जा रहे हैं मलाडगर फोर्ट जो पूरे से करीब 30 किलो मीटर दूर है मलाडगर फोर्ट जाने के रास्ते में दीवे घाट पर एक बिठल की मूर्ती है जो हमने हमारा फर्स टॉप लिया ये मूर्ती करीब 65 फीट उची है और बहुत ही संदर है यहां पर पार्किंग एरिया भी है जिसका चार्ज 20 रुपीज है आप यहां चेक करके थोड़ा उपर भी जा सकते हैं और सिटी व्यू इंजॉई कर सकते हैं हमने यहां कुछ पिक्चर्स क्लिक किये तोड़ा टाइम स्पेंड किया और फिर हम निकल गए हमारे फाइनल और मेंन लोकेशन के लिए मलाडगर कि लास आसवर के पास पूर्ने से करीब 30 किलोमेटर दूर है यहां का रास्त बहुत ही संदर है इस किले को मलाडगर फोर्ट के अलावा सोनेरी किले के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि किले के पास एक सोनेरी गाउं है इस किले का नाम मलाडगर बगवान शिर्व के नाम पर रखा गया है आप यहाँ पर ट्रेक करके या फिर अपनी बाइक या कार से भी जा सकते हैं बाइक से जाने का रास्ता थोड़ा सा खराब है बट स्टल यूँ आप बोड़ ओप्शिंस केले तक पहुचने के लिए पाहर की मिट्टी को काट कर छोटी छोटी सीड़िया बनाए गई है ये किला मराथा एंपायर के दोरान बनवाया गया महाराश्च का आकरे किला था इस किले को 1757 से 1760 के बीच में बनवाया गया था और इस किले के अंदर बगवान खंडोबा और महादेव का मंदर भी है किले की दिवारे बहुत ही मोटी और पत्थर की बनी हुई है और अगर आप किले के दूसरी तरफ देखेंगे तो आपको सास्वर दिखाई देगा किले की बहुत सी दिवारे आप खंडर हो चुकी है किले में एक छोटा सा कुंड भी है जिसमें बारिश का पानी भरा हुआ है ये फोट आप करीब 30 से 40 मिनिट में पूरा घूम सकते हैं इस फोट में तूटी हुई दिवारे, कुंड और कुछ दरवाजे भी है यहाँ पर महादेव और भगवान खंडरोबा का मंदिर भी है किले तक पहुचने के रास्ते से लेकर किले पर पहुचने के बाद वहाँ से दिखने वाले सारे व्यूस बहुत ही सुन्दर है कि आप पहुचने के बादे खंडरोबाब है झाल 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 झाल